सुशीला, हल्की फुल्की भूख लगी है तब आप बना के खा सकते हो। महाराष्ट्र की फेमस पारंपरिक डिश है, नाश्ते में इसे बनाया जाता है। तो ये कुरमुरा से बन के रेडी होती है। तो चलो हम टेस्टी सुशीला डिश बनाते हैं। सुशीला बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम जितना मुरमुरा लिया है और टमाटर लिया है एक छोटे छोटे पीसेस में काट के, सिंगदाना लिया है थोड़ा सा, एक बड़ा आलू मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिए हैं और मैंने दो मिर्ची काट लिया है और नींबू लिया है, नमक और चीनी और कड़ी पत्ता लिया है। और मुरमुरा को हम पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे, इसमें पानी डाल के अच्छे से धो लेंगे और इसको एक छन्नी वाले बर्तन में हम निकाल लेंगे। ये डिश ऐसे ही बनाई जाती है, मुरमुरा को अच्छे से धो के और पानी में जैसे हम बटाका पौवा बनाते तभी पौवा को वॉश करते हैं, इसी तरह से हम मुरमुरा को भी धो लेना है और एक छन्नी वाली बर्तन में निकाल लेना है। अब गैस के ऊपर एक पैन चढ़ाएंगे, उसमें दो चम्मच जितना ऑयल हम डाल देंगे। ऑयल इसमें बहुत ही कम मात्रा में जाता है, तो दो चम्मच ऑयल डाल के हम गरम करेंगे और चम्मच की मदद से ऑयल को चारों तरफ हम फैला देंगे पैन में। अब इसमें आलू डाल देंगे जो हमने काट के रखा है, उसको हल्का सुनहरा होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। ये सुशीला डिश में बना रही हूँ, आपने कभी इसका टेस्ट किया है कि नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और मेरी रेसिपी रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इसी तरह से हिलाते हुए हमें आलू को सुनहरा होने तक भुनना है। अब आलू में हल्का हल्का सुनहरा होने लगा है तो हम इस आलू को बाहर निकाल देंगे एक प्लेट में। अब इस कढ़ाई में हम डाल देंगे सिंगदाना। सिंगदाना को भी हम हल्का हल्का रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा जीरा, आधा चम्मच जितना। अब इसमें डालेंगे हम कटी हुई हरी मिर्च, मैंने तीन मिर्च का इस्तेमाल किया है। अब इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता और अच्छे से हिलाएंगे, सुनहरा होने तक हम भुनेंगे मिर्ची को भी।
अब इसके अंदर हम डाल देंगे नमक और चीनी। दोनों को डाल के हम अच्छे से हिलाएँगे। नमक चीनी डालने के बाद तुरंत ही हम डाल देंगे कटा हुआ टमाटर और अच्छे से हिलाएँगे और भुनेंगे। टमाटर अच्छे से भुन जाए तब तक हमें हिलाते रहना है। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और अच्छे से हिलाएँगे। अब टमाटर अच्छे से गल चुका है तो इसमें हम ऐड कर देंगे मुरमुरा जो हमने वॉश करके रखा था, तो इसे हम इसमें डाल देंगे। मुरमुरा डालने के बाद इसे हम अच्छे से हिलाएँगे और मिक्स कर लेंगे। हम इसमें डाल देंगे आलू और सिंगदाना को जो हमने भून के रखा है, इसे इसे हम डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक नींबू का रस और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सुशीला डिश बनके एकदम रेडी है। तो इसे हम सर्विंग डिश में सर्व करेंगे और खाने के लिए एकदम रेडी है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई recipe के साथ। धन्यवाद।